राजस्थान वीरों की जन्मभूमि रहा है। यह अपनी मातृभूमि पर अपना सब कुछ लुटा देने वाले वीरों और वीरांगनाओं की गौरव गाथाओं का इतिहास है। आज हम आपको इस लेख में एक ऐसे ही वीर योद्धा hammir dev chohan की गौरवशाली गाथा को बताने जा रहे हैं, जिनके हठ और पराक्रम के आगे समस्त भारतवर्ष के राजा और सुल्तानों ने हार मान ली थी। hammir dev chohan Rajasthan के ranthambore रियासत के शासक थे। इनका जन्म 7 जुलाई बहत्तर को चौहान वंश के राव जेत्र सिंह के तीसरे पुत्र के रूप में हुआ था। बचपन से ही हम्मीर देव चतुर और निडर थे। उन्होंने सभी शस्त्रों की शिक्षा प्राप्त की थी और घुड़सवारी के साथ तलवार चलाने में महारत हासिल की थी, जिसकी वीरता के चर्चे दूर दूर तक फैले थे। एल दुश्मन जिनके नाम से थर थर कांपते थे। हम्मीर देव इतना वीर था कि तलवार के एक ही वार से मदमस्त हाथी का सिर काट देता।